बाडमेर से इस वक्त की बड़ी घबार दोशी चिकितसकों को बाडमेर जैसलमेर जालोर भेजने का विरोध हो रहा है दोशी चिकितसक शुनजनू प्रकरण के दोशी चिकितसक शुनजनू के सरकारी बीडिके अस्पताल में लापरवाही से जुड़ा ये मामला है और तमाम पश्चिमी राजस्टान भेज दिया गया है तो बाड मेर की जरता सवाल कर रही है कि आखिर हमारी क्या गलती है जो इन्हें याँ भेजा गया है राजस्तान सरकार के स्वास्थ जास्ति विभाक की कारवाई पर अब कंभीर सवाल खड़े हो रहे हैं दोशी चिकित देखिए जुन जुनु की घटना पर लोगों का ये गुस्सा है बाड़मेड जैसलमेर के लोगों की जान से खिलवार ना करे सरकार ऐसे चिकत्सकों को यहां पर क्यों भेजा गया है धीन भावना से बाड़मेड जैसलमेर में पोस्टिंग देना सरकार की छेतर के प्रती हिके क्या औरोब भी लगाये जा रहे हैं जुन जुनु में एक जंदा व्यक्ती को मरत घोशित करके उसे डीव फ्रीजर में रखा गया और फिर बाद ये यूवक रोःतास जिसकी मौत हो इस मामले में जो दोशी डॉक्टर्स हैं उन्हें पश्चिमी राजिस्तान भेजा गया तो बाडमेर के लोगों ने इसका विरोध किया है और हमारे साथ कॉंग्रिस नेता आजाद सिंग जुड़ चुके हैं आजाद जी अब बाडमेर की जनता ये कह रही है कि हमारी क्या गल देखी ये कैसी गुदमना है और हमारे साथ कितना बड़ा ये एक जो कहा जाए कहना है कि जब भी रास्तान सरकार में कोई अधिकारी लापरवाई करता है या क्रम मन्न पाय जाता है तो उसे इसीता बाडमेर जखने दे जाता है आप जड़ा सोचिए क्या यहां के जनता सि पादमेर की जनता कह जाएज है और इसी सवाल को उटले जाता है कि आखिर कोई स्ट्रिक्ट एक्षन क्यों नहीं हुआ जुन जुनु के डॉक्टर्स को पश्चिमी राजस्तान भेज दिया जाता है जैसलमिर भेज दिया जाता है लेकिन यह बड़ा गंबीर आरोब आप लगा रहे हैं कि जिन्हें राजस्तान में कहीं जगा नहीं दी जात कर दी रहे हैं पर इसके बावजूद सरकार की हमेशा एक मनोदशा होती है कि जो भी लापरवाय कूल काम करता है जो योग्जे नहीं अजिकारी उन्हें बाढ़ में जिसमें बेजिए जैसलमिर की जनिता के इन सवालों का जवाब जरूर हम उमीद करेंगे कि सरकार की से रिजेक्ट हो जाते हैं शुक्री आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए तो जुन जुनु के ये डॉक्टर्स बाढ़ मेर की जनिता को सुईकार नहीं दोशी चिकित्सकों को जुन जुनु से बाढ़ मेर जैसलमेर जालोर लगाया गया है तो इसका विरोध भी इन छेत में अब हो रहा है कि ऐसे डॉक्टर्स को यहां पर क्यों लगाया गया है बाढ़ मेर जैसलमेर कोई कच्रा संगरहन केंद्र नहीं है इस तरह की बाते भी कही जा रही है